हाय गाइस, इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे ये question buy and sell stocks one transaction allowed. तो ना ये पूरा सेट है क्वेश्चंस का, जिसके अंदर शेयर प्राइसेस के ऊपर हम तकरीबन छः सवाल सॉल्व करेंगे, जिसमें से तीन dp के हैं और तीन dp के नहीं हैं। पर हम छः के छः एक साथ करेंगे क्योंकि मैं एक group buy and sell shares का एक साथ करना चाहता हूँ। तो ये सवाल है आपके पास कि सवाल में क्या दिया गया है, आपको ये नाइन दिया गया है, मतलब नौ दिनों तक शेयर के रेट दिए जाएंगे और आप एक ही transaction कर सकते हो, एक बार खरीद के एक बार बेच सकते हो। आपको बताना आप maximum फ़ायदा कैसे कमा सकते हो। तो लाइए इस सवाल को डिस्कस करते हैं। तो ये आपको शेयरों के मैंने रेट दे रखे हैं, ये पहले दिन था, ये दूसरे दिन रेट था, ये तीसरे दिन, ये चौथे दिन, ऐसे मैंने ग्राफ से रेट डिनोट कर रखा है। ठीक है, तो आपके पास ये अलग अलग प्राइसेस हैं। आपको बताना maximum फ़ायदा कैसे कमा सकते हो, कितना कमा सकते हो। तो मैं पैसे पहले इस क्वेश्चन को कैसे एनालाइज करूंगा, पहले इसका व्हाट बताऊंगा, फिर इसका वाई बताऊंगा, फिर हम हाउ करेंगे कि कैसे इसको अचीव करें। तो देखिएगा, एक transaction पूरी होने के लिए क्या ज़रूरी होता है कि पहले बाय हो और फिर बाद में सेल हो जाए। ठीक है, हमें सबसे बढ़िया बाय और सबसे बढ़िया सेल का पेयर ढूंढना है। ठीक है, तो सेलिंग सेलिंग करने के लिए जैसे आज बेचना ज़रूरी हो तो किस दिन बाय करूं, मैं उस दिन बाय करूंगा जिस दिन प्राइस लीस्ट रहेगा। ठीक है, तो मैं हर दिन को ना सेल्स पॉइंट मानता हूं। मान लीजिए मैं हर दिन को पोटेंशियल सेल्स पॉइंट मानता हूं कि मान लीजिए इस दिन सेल करके maximum मुनाफा होगा। मैं ऐसा हर दिन के लिए प्रॉफिट चेक करूंगा, हर दिन के लिए प्रॉफिट चेक करूंगा। ठीक है, मैं हर दिन के लिए प्रॉफिट चेक करूंगा कि इस दिन सेल करता तो सबसे ज्यादा फायदा कितना होता। तो उस दिन का प्रॉफिट चेक करने के लिए, उस दिन का maximum profit चेक करने के लिए, उसके लिए पार्टनर कौन बनेगा, उसका बाइंग पार्टनर डे कौन बनेगा, जो उससे पहले के दिनों में लीस्ट प्राइस हो। मैं दोबारा बोलता हूं, मैं हर पॉइंट पर, हर डे पर क्या कैलकुलेट करना चाहता हूं कि आज बेचता तो कितना maximum फायदा होता। यहां क्या कैलकुलेट करूंगा, आज बेचता तो maximum कितना फायदा होता, आज बेचता तो maximum फायदा कितना होता। यहां क्या स्टोर होगा, आज बेचता तो maximum फायदा कितना होता, आज बेचता तो maximum फायदा कितना होता। आज बेचते तो आज इतने पैसे मिलते, ठीक है, लेकिन फायदा तो तब होता है ना जब आप वो दिन डिफाइन करो कि बाय बाय किस दिन किया था। तो जैसे कोई कहेगा इस दिन बेचते तो maximum फायदा कब होता, मैं बोलता इस दिन बेचते तो maximum फायदा तब होता जब खरीदा इस दिन गया होता। तो हर सेल्स डे को अपने लिए एक बाइंग डे चाहिए होता है। तो मैं हर पॉइंट पर यह स्टोर करना चाहता हूं कि उस दिन बेचा जाए तो maximum मुनाफा कितना हो। तो उससे पहले के दिनों में जो लीस्ट प्राइस वाला डे रहेगा वो उसका बाइंग पार्टनर बनेगा। मैं दोबारा से बोलता हूं, for every potential selling day, every day is a potential selling day. तो किसी भी दिन maximum मुनाफा कमाने के लिए कि आज ही, आज बेचना जरूरी है, आज तो बेचना जरूरी है, ठीक है, तो आज बेचकर तुम maximum फायदा कितना कमा सकते हो, वो तब कमा सकते हो जब किस्मत से तुमने उस दिन बाय किया हो जो आज से पहले वाले दिनों में लीस्ट प्राइस रहा हो। मैं दोबारा से अपनी बात बोलता हूँ, मैं तुम्हें अगर ये कहूँ आज बेचना मैंडेटरी है और आज बेचकर तुम मैक्सिमम मुनाफा कितना कमा सकते हो, तो तुम ये कहोगे सर आज बेचकर मैक्सिमम मुनाफा मैं तब कमा सकता हूँ जब किस्मत से मैंने उस दिन बाय किया होता जिस दिन रेट आज से पहले सबसे कम था, अब तक रेट जो सबसे कम था उस दिन अगर बाय किया होता और आज बेच देता तो मैं मैक्सिमम फायदा कमा लेता। तो लेट से मैंने तुम्हें एक टाइम मशीन दे दी है, ठीक है, तुम पर बस ये कंस्ट्रेंट है, तुम पर बस ये कंस्ट्रेंट है कि आज ही बेचना है, आज ही बेचना है, तो तुम उसके लिए उसके बाइंग डे खरीद खरीद के ढूंढ ढूंढ के बता दो हर दिन कितना मैक्सिमम फायदा होगा, ठीक है। दोबारा से मैं अपनी ये लास्ट वाली बात बोलता हूँ, थोड़ी सी वेग रह गई है। तो जैसे मेरा सवाल तुमसे ये हो कि भाई इस दिन पहले दिन सबसे ज़्यादा मुनाफा कितना कमा सकते हो, हाँ बोलोगे पहले दिन तो मुनाफा जीरो ही कमा सकते हैं क्योंकि इससे पहले कोई बाइंग डे ही नहीं है। मैंने कहा ठीक है। मैंने पूछा इस दिन मैक्सिमम मुनाफा कब होगा, बोलोगे इससे पहले जो लीस्ट बाइंग डे था उसके साथ इसको पेयर कर दो, इन दोनों का गैप निकाल दो। मैंने कहा ठीक है चलो, मतलब इसको इसके साथ पेयर कर रहे हो ना, ठीक है, तो इन दोनों का जो गैप होगा वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। अच्छा, फिर मैंने पूछा इस दिन मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, बोला आप इससे पहले जो दो दिन है उसमें जो लीस्ट प्राइस है उसके साथ पेयर कर दो, ठीक है। मैंने बोला इस दिन मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा, इसने बोला इससे पहले जो तीन दिन है उसमें जिस दिन लीस्ट प्राइस था उस दिन, उसमें जिस दिन लीस्ट प्राइस था उस दिन बाय करूंगा और आज सेल करूंगा, तो आज की सेलिंग पे मैक्सिमम फायदा होगा। अब मैंने पूछा यहां पर मैक्सिमम प्रॉफिट कितना होगा अगर यहां बेचना मैंडेटरी हो तो, तो बोला देखो इससे पहले जो भी दिन है उसमें इससे कम रेट कभी था ही नहीं, तो इस दिन बेचकर प्रॉफिट कभी हो ही नहीं सकता। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, इस दिन बेचकर प्रॉफिट क्यों नहीं हो सकता? मैंने कहा कि मुझे चाहिए कि इस दिन बेचना मैंडेटरी है, बताओ इस दिन बेचकर मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता है। आप बोले सर जीरो। मैंने बोला क्यों? आप ये बोले कि देखो इससे पहले कोई ऐसा दिन है ही नहीं जिस दिन रेट इससे कम हो, तो देयर इज नो ऑप्शन कि मैं इससे पहले जाके बाय कर दूं और इस दिन सेल कर दूं तो प्रॉफिट हो जाए। एक्चुअली maximum profit zero हो सकता है आज ही बाय करके आज ही खरीद दूं, ठीक है। तो ये सारे लोग, ये सारे लोग इसके साथ पेयर बनाते थे फॉर देयर बाइंग पार्टनर कि इस दिन बाय हो जाता और आज सेल हो जाता तो आज तक का मैक्सिमम मुनाफा हो जाता। अब आगे वाले जितने भी लोग हैं ना, आगे, आगे वाले जितने भी लोग हैं till the next least point, ये सारे इसके साथ पार्टनर बनाया करेंगे। क्यों? अब देखो जैसे ये बंदा है, मैं इससे पूछूं कि भाई आज बेचना मैंडेटरी मैक्सिमम फायदा कितना होगा, वो इसके साथ पेयर अप करना पसंद करेगा कि इस दिन खरीदूं इस दिन बेचूं तो सबसे ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि मेरे से पहले वाले दिनों में लीस्ट प्राइस वाला दिन ये है, वो इसके साथ पेयर अप करना पसंद नहीं करेगा, क्योंकि इसके साथ पेयर अप करेगा तो कम फायदा होगा, ये उससे भी लो प्राइस है, इसके साथ पेयर करेगा तो ज्यादा फायदा होगा। इससे पूछा तो बोला जी इसके साथ, इससे पूछा भाई आज कितना मैक्सिमम फायदा होगा, बोला इस दिन बाय करो और आज मेरे वाले दिन सेल कर दोगे तो मैक्सिमम फायदा होगा। इससे पूछा ये भी सेम बोला, इससे पूछा सेम बोला, इससे पूछा सेम बोला। इसने अपना डेल्टा किसके साथ निकाल लिया, आज तक इससे पहले वाले एरिया के लीस्ट के साथ अपना डेल्टा निकाल लिया और यहां पर एक वैल्यू स्टोर कर ली।
इससे पूछा तो ये भी इस दिन बेचना मैंडेटरी है, इस दिन बेचना मैंडेटरी है तो maximum profit कितना हो सकता है? तब हो सकता है जब इस दिन खरीदा गया हो जो इससे पहले वाले दिन में लीस्ट प्राइस था। तो इससे पहले वाले दिनों में लीस्ट प्राइस यही था, तो ये भी अपना पेयर इसके साथ ही बनाएगा, ये भी अपना पेयर इसी के साथ बनाएगा, ये भी अपना पेयर इसके साथ बनाएगा। अब ये मैं पूछूं इस दिन तुम maximum profit कितना कमा सकते हो, ये पिछले लीस्ट से भी लो है। ये बोला है इस दिन हम जीरो मैक्सिमम कमा सकते हैं क्योंकि इससे पहले कोई भी दिन ऐसा नहीं है, इससे पहले वाले एरिया में कोई भी ऐसा दिन नहीं है जो इससे लो हो। तो कोई भी ऐसा लोग नहीं है जिस दिन मैं बाय कर लूँ और आज सेल कर दूँ प्रॉफिट हो जाए। आज ही बाय करके आज ही सेल करूंगा तभी maximum profit होगा, that is zero. अब ये वाला बंदा इसके साथ पेयर करेगा, उसके साथ नहीं। ये वाला बंदा भी इसके साथ पेयर करेगा। ये वाला बंदा सोच के देखो, इसका इसके साथ गैप ज्यादा है या इसका इसके साथ गैप ज्यादा है? इसका इसके साथ वर्टिकल गैप ज्यादा है, तो वो इसके साथ वो बोलेगा आज सेल करना मैंडेटरी है तो इस दिन बाय करेंगे तो मैक्सिमम मुनाफा होगा। ये इसके साथ निकालेगा, ये भी इसके साथ निकालेगा, ये भी, ये भी इसके साथ निकालेगा, ये भी इसके साथ निकालेगा, ये भी इसके साथ निकालेगा, ये भी इसी के साथ निकालेगा अपना गैप। तभी इस मैं सवाल मेरा यहाँ पर ये होता है कि आज तुम मैक्स, आज सेल करना मैंडेटरी हो तो मैक्सिमम फायदा कितना निकालोगे? बोलेगा अच्छा आज सेल करना मैंडेटरी है, टाइम मशीन दे दो, मैं अपने पहले वाले एरिया में जाता हूँ, देखता हूँ सबसे ज़्यादा कम रेट किस दिन था, उस दिन जाके खरीदाता हूँ और आज आकर बेच दूंगा। दोबारा से मेरी बात सुनो, मैं ये पूछता हूँ आज सेल करना मैंडेटरी है मेरे भाई, तेरे को आज बेचना ही होगा, तो बता मैक्सिमम मुनाफा कितना होगा? वो बंदा मुझे कह रहा है अपनी टाइम मशीन मुझे दो, मैं आज से पहले वाले टाइम में घूम के आऊँगा, देखूंगा सबसे रेट किस दिन कम था उस दिन खरीदूंगा और आज वापस आके बेच दूंगा, तो मैक्सिमम फायदा होगा। तो वो पहले वाले एरिया में घूम के आया, उसने देखा सबसे कम रेट इस दिन है, उस दिन खरीद के आ गया, आज आके बेच दिया। तो इस दिन सेल करना मैंडेटरी करने के बाद मैक्सिमम मुनाफा उसने ऐसे कमाया। ये वाला बंदा भी इसी के साथ पार्टनर होगा, ये वाला बंदा भी इसी के साथ पार्टनर होगा, ये वाला बंदा भी इसी के साथ पार्टनर होगा, ये वाला बंदा भी इसी के साथ, इसी के साथ पेयर बनाएगा, ये वाला बंदा एक नया लीस्ट सेट कर देगा। तो इससे आगे वाले इसके साथ करेंगे, इससे आगे वाले इसके साथ मैप करेंगे। क्योंकि ये देखो, मैं अगर ये कहूँ कि इस दिन maximum profit कितना कमा सकते हो बताओ जरा, तो बंदा बोला वही सर टाइम मशीन दीजिए, मैं पुराने एरिया में घूम के आता हूँ और देखता हूँ किस दिन लीस्ट प्राइस उस दिन खरीद के आ जाऊंगा। मैंने कहा था कि आज बेचना मैंडेटरी है, आज कितना मैक्सिमम फायदा कमा सकते हो। तो वो घूमने गया, इस एरिया में घूम के आया, उसने देखा लीस्ट प्राइस तो इस दिन है, तो उस दिन खरीद के आ गया और आज सेल कर दिया। तो इस दिन बेचना मैंडेटरी होने से जो मैक्सिमम फायदा कमा सकता था वो ये कमा सकता था, तो उसने कमा लिया वो, so on and so forth. तो हम क्या करेंगे हमेशा, मेरा वॉट क्या है, लेफ्ट से राइट जाते हुए हम एक लीस्ट मेंटेन करके रखेंगे और हर पॉइंट पे क्या कैलकुलेट करेंगे, profit if sold today. Profit if sold today क्या आएगा, आज के प्राइस में से आज तक की लीस्ट को माइनस कर दो, मतलब आपके लेफ्ट साइड की लीस्ट को माइनस कर दो, तो आपका प्रॉफिट if sold today आ जाएगा। जिस दिन का प्रॉफिट if sold today सबसे ज्यादा होगा, जिस दिन का प्रॉफिट if sold today सबसे ज्यादा होगा वो पूरे ग्राफ का आंसर होगा, पूरे के पूरे का आंसर होगा। जैसे इसका प्रॉफिट if sold today सबसे बड़ा है क्योंकि इसको जो बाइंग पार्टनर मिला वो ये मिला, ठीक है, कि वो टाइम मशीन में बैठा, इस दिन खरीदाया, आज आके बेच दिया, तो उसे इतना फायदा हुआ, उसे इतना फायदा हुआ, इतना बड़ा गैप किसी का भी नहीं है। जैसे इसका जो गैप है वो इतना ही गैप है, ठीक है, क्योंकि खुद इसको बाइंग पार्टनर तो ज़्यादा अच्छा मिल गया, बाइंग डे तो ज़्यादा अच्छा मिल गया, पर ये सेलिंग डे पुअर है, ठीक है ना। अब ये वाला जो गैप था ये भी कम था, तो देखो पॉसिबली क्या क्या आंसर हो सकते थे, ये वाली पीक इसके साथ, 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 तो एक्चुअली ये वाली आंसर बन गई। तो प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे हर दिन का कंपेयर होगा, जिसका प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे सबसे ज्यादा होगा वो आंसर होगा। तो आई थिंक व्हाट और वाई आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। हमने क्यों सारे profit if sold today compare कराए, किसी ना किसी दिन तो बेचोगे ही, तो हमने हर दिन का कैलकुलेट कर लिया था क्या प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे, अगर आज बेचेंगे तो मैक्सिमम फायदा कितना होगा, अगर आज बेचेंगे तो मैक्सिमम फायदा कितना होगा, हर जगह पे ये चीज कैलकुलेट कर ली। तो जिस दिन का प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे ज्यादा है, किसी दिन तो बिकना ही है, तो जिस दिन का प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे सबसे ज्यादा है वही आपका मैक्सिमम प्रॉफिट होगा। और वो प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे कैसे आया था, टाइम मशीन में बैठ के जाते हो, उससे पहले वाली दुनिया घूमते हो, देखते हो सबसे ज्यादा दिन रेट कम किस दिन था, उसका प्राइस ले आते हो, उसको आज वाले प्राइस में से माइनस कर देते हो, तो आपका profit if sold today, maximum profit if sold today आ जाता है। तो आप ओवरऑल प्रॉफिट निकालने के लिए सबका profit if sold today compare करोगे, जिसका प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे सबसे ज्यादा होगा वो आपका आंसर होगा। अब करें कैसे, लाइएगा देखिएगा, मैं आपके लिए कोड लिखता हूं कैसे करें। यहां कुछ समझाने वाला नहीं है, मैं इनपुट लेता हूं, ब्रीदर लेता हूं। तो ये मेरा एरे है जिसमें प्राइसेस आएंगे, ठीक है। प्राइसेस आ गए अपने पास। अब मैंने एक बनाया min so far, least so far, अभी तक का लीस्ट कौन है। मैं लेफ्ट से राइट ट्रैवल करता जाऊंगा और लीस्ट प्राइस सो फार निकालता रहूंगा, ठीक है। और एक प्रॉफिट ओवरऑल प्रॉफिट और एक profit if sold today, profit today आज कितना, आज बेचे कितना profit, profit if sold today, if sold today maximum profit कितना कमा सकते हैं अगर आज बेचना मैंडेटरी है तो, ठीक है जी। तो आई इक्वल टू जीरो से लूप चलाता हूं, I less than array dot length तक, प्राइसेस डॉट लेंथ तक जाता हूं, आई प्लस प्लस। तो हर पॉइंट पर मैं क्या करूंगा, अगर array of I, prices of I मेरा, पहले तो मैं लीस्ट सो फार मेंटेन करके रखूंगा, अगर प्राइसेस ऑफ आई मेरा लीस्ट सो फार से छोटा है तो सबसे पहले तो लीस्ट सो फार को अपडेट कर दूंगा, क्योंकि हमें लीस्ट सो फार मेंटेन क्यों करके रखना है? क्योंकि किसी भी दिन का प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे सबसे ज़्यादा तब होता है जब वो किसके साथ पेयर करता है, अपने लेफ्ट पे लीस्ट के साथ पेयर करता है। अपने लेफ्ट पे मतलब अपने से पहले वाले दिनों में, लीस्ट मतलब अपने से पहले वाले दिनों में कब कम सबसे कम रेट था, तो टाइम मशीन में बैठ के उस दिन आता है, उस दिन खरीदता है, वापस अपनी जगह पर आता है और आज आके बेच देता है। तो प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे, आज सबसे प्रॉफिट अगर आज बेचना मैंडेटरी है तो आज कितना प्रॉफिट होगा अगर आज बेचना मैंडेटरी है तो, तो आज वाले प्राइस में से आप अपने से पहले वाले दिनों के लीस्ट को माइनस कर दो तो आपको जो प्रॉफिट होना होगा वो पता लग जाएगा। मैं दोबारा से बोला, ये पी I S T क्या है? पी I S T है प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे, आज बेचकर कितना फायदा होगा? आज बेचकर उतना फायदा होगा जितना आज के प्राइस में से किसको माइनस करो, बेस्ट बाइंग डे को माइनस करो। बेस्ट बाइंग डे आपसे पहले होना चाहिए, तो आपसे पहले वाले दिनों में लीस्ट प्राइस जो है उसको माइनस कर दो। तो ऐसा हर पॉइंट पे पी I S T निकालते रहेंगे हम, प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे, जिस दिन का प्रॉफिट इफ सोल्ड टुडे सबसे ज्यादा होगा तो ओवरऑल प्रॉफिट को वो अपडेट करता रहेगा, जिस दिन का सबसे ज्यादा होगा वो अपना आंसर बन जाएगा, उसको बाहर निकल कर हम प्रिंट कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ ये पहला सवाल आपको समझ में आया होगा। ठीक है, ये सारी कहानी इस तरह से क्यों हुई? क्योंकि हमें सिर्फ एक transaction अलाउड थी, तो हम हर पॉइंट पर क्या सोचते हैं, आज सबसे ज़्यादा फायदा कैसे होगा, आज का फायदा सबसे ज़्यादा कब होगा, जब आप टाइम मशीन में उस दिन जा सको। किस दिन जा सको? जिस दिन सबसे कम बाइंग पॉइंट था। तो आप उस दिन जाते हैं, उस दिन जाके खरीदते हैं, वापस आके टुडे बेच देते हैं, तो आपके पहले वाले दिनों के लीस्ट के साथ आपका पेयर होगा, तब आपको आज का प्रॉफिट पता लगेगा। ऐसे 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 हर स्पॉट का प्रॉफिट निकाल लो कि इस दिन बेचना मैंडेटरी होता तो कितना प्रॉफिट होता, इस दिन बेचते तो कितना प्रॉफिट होता, इस दिन बेचते तो कितना प्रॉफिट होता, हर स्पॉट का निकाल लो। जिस दिन के बेचने पे सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हो वो आपका ओवरऑल सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है। ठीक है, तो I think we are done. तो मैं इसे एक ड्राई रन देना चाहता हूँ। तो तीन दिन है और मैंने बोला एक दो तीन, तो एक रन लगाया, कोई कंपाइल टाइम एरर होगी तो मिल जाएगी, तो कोई नहीं है। सबमिट करके देखते हैं, सबमिट हो जाएगा तो बड़ा मज़ा आएगा। तो सबमिट हो रहा है, ठीक आंसर आया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो ना छः सवाल बहुत एक जैसे हैं, आप इन सब छः को एक साथ देखिएगा। फिर सातवीं वीडियो में क्या डालूंगा, इन सबको कंपेयर करूंगा। तो इन सात सवालों को जब आप हम करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी समझेगी, चम, चमकेगी, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, thank you very much, see you again, bye bye.